हालो गाइज वेल्कम बैक टो माई यूटूब चना क्रिस्ता ब्लोग्स आई होब आप सब बहुत अच्छ होंगे आज का भी वीडियो रिक्वेस्टेड वीडियो हो आज मैं आप सबके लिए लेकर रहा हूँ डायमंड येरिंग्स कल्यान जोलर से है आज डेली वेर से लेक 2.3 ग्राम है 2.25 ग्राम का इसमें गोल्ड यूज किया गया गोल्ड का प्रियूटी 18 करेट है इसे आप डेली वेर यूज कर सकतो ये अप्रॉक्समेटली 46,000 में आपको मिल जाएगा नेक्स्ट वाल है जो येरिंग है इसे भी आप डेली वेर यूज कर सकतो ये इसका ग्रास वेट 3.08 ग्राम है 2.97 ग्राम का इसमें गोल्ड यूज किया गया येलो गोल्ड में बना हुआ है गोल्ड का प्रियूटी 18 करेट है 0.550 का डेमंड यूज किया गया ये आपको 90,000 के अप्रोक्स्मेटली मिल जाएगा नेक्स्ट वाल है इसका वेट 2.24 ग्राम है येलो गूल में बना हुआ ये भी 2.15 ग्राम का इसमें गोल्ड यूज किया गया गया गोल्ड का प्रियूटी 18 करेट है डामंड 0.420 सेंस का डामंड यूज किया गया ये रिंग अप्रोक्स 3.29 ग्राम इसका ग्रॉस वेट 3.16 ग्राम का इसमें गोल्ड यूज किया गया डामंड 0.650 सेंस का है अप्रोक्समेटली 89,000 में आपको मिल जाएगा नेक्स्ट वाल है इसका ग्रॉस वेट 3.35 ग्राम में है 3.26 ग्राम का इसमें गोल्ड यूज किया गया 18 करेट यलो गूल इसका जो वेट है 2.49 ग्राम है ग्रॉस्वेट, 2.45 ग्राम का इसमें गोल्ड यूज किया गया, 190 सेंस का डामांड यूज किया गया, 41,000 के अप्रोक्स्मेटली ये एरिंग आपको मिल जाएगा, नेक्स्ट वला जो एरिंग है, यलो गोल में मिल रहा है आपको, 18 करेट है गोल्ड का प्यूर्टी, आज के समी एरिंग का गोल्ड का प्यूर्टी 18 करेट है, इसका ग्रॉस्वेट 3.64 ग्राम है, 3.52 ग्राम का इसमें गोल्ड यूज किया गया, डामंड जो है, 0.59 जिरो सेंस का यूज किया गया, बैक्सेर साब को इस टैप में मिल रहा, यह एरिंग 78,000 के अप्रोक्समेटली मिल जाएगा आपको, नेक्स्ट वल है, रोस गोल्ड में आपको इरिंग मिल रहा, इसमें जो डामंड यूज किया गया, वो डांसिंग डामंड आप देख सकते हैं, इसमें बहुत ग्लॉसी लुक आ रहा, यह कल्यान का ओन ब्रांड का डामंड है, इस एरिंग का जो ग्रॉस वेट है, 3.31 ग्रा नेक्स्ट वल है, यह आपको एंटिक विट टेंपल फिनिसम बनाया गया है, इसमें लक्षमा बनी हुए है, इसका ग्रॉस वेट 6.87 ग्राम में है, गोल्ड यूज किया गया, 6.75 ग्राम का इसमें गोल्ड यूज किया गया, डामंड 0.580 संस का डामंड यूज किया गया, यह अप्रोक्स्मेटली 1.31,000 में आपको मिल जाएगा, नेक्स्ट वल जो एरिंग, इसमें भी डामंड यूज किया गया, डांसिंग डामंड है, इसमें बहुत ही ज्यादा साइन आ रहा है, इसका ग्रॉस वेट है 3.03 ग्राम है, 2.95 ग्राम का इसमें गोल्ड यूज किया है, यह अप्रोक्स्मेटली 63,000 में मिल जाएगा, 0.380 संस का डामंड यूज किया गया, इसमें, नेक्स्ट वल जो एरिंग है, आपको रोज गोल्ड में मिल रहा, गोल्ड का प्रिटीड 18 करे रहा है, डेल यूज के लिए यह भी एरिंग बहुत ही अच्छा है, इसका एरिंग है, इसे भी आप डेली यूज कर सकतो, 18 करे रहा है, अपको 3.59 ग्राम इसका ग्रोस वेट है, 3.49 ग्राम का इसमें गोल्ड यूज किया गया, इसे अप्रोक्स्मेटली 76,000 में अपको मिल जाएगा, डामंड जो हो, 0.490 संस का यूज किया गया, इसे एरिंग में, नेक्स डोले जो एरिंग है, 1.73 ग्राम इसका ग्रोस वेट है, 1.68 ग्राम का इसमें गोल्ड यूज किया गया, गोल्ड का प्रोटी 18 करेट है, 0.250 संस का डामंड यूज किया गया, इसे अप्रोक्समेटली 45,000 में आपको मिल जाएगा, डेली यूज के लिए बहुत ही खु 0.190 संस का डामंड यूज किया गया, इसे अप्रोक्समेटली 45,000 में मिल जाएगा आपको, नेक्स्ट ओले यूज किया गया, 2.51 ग्राम में मिल रहा आपको, 2.47 ग्राम का इसमें गोल्ड यूज किया गया, यूज गोल्ड यूज किया गया, डामंड यूज किया गया, 44,000 के अप्रोक्समेटली ये रिंग आपको मिल जाएगा नेक्स्ट वाल है आपको ये लोगोल में मिल रहा है गोल का प्रूटी 18 करेट है 3.73 ग्राम इसका ग्रॉस वेट है 3.67 ग्राम का इसमें गॉल्ड यूज किया गया 0.330 संस का डामंड है 65,000 के अप्रोक्समेटली ये रिं Park नेक्स्ट वाल है इसका ग्रोस्ट वेट 2.49 ग्राम में है 2.44 ग्राम का इसमें गॉल्ड यूज किया गया 0.250 संस का डामंड है ये अप्रोक्समेटली 47,000 में एरिंग में मिल जाएगा नेक्स्ट वाल है यह एरिंग आपको 2.3 ग्राम में मिल रहा रोस गोल्ड में है 2.35 ग्राम का इसमें गोल्ड यूच किया गया 0.200 सेंस का डामंड है यह अप्रोक्सिमेट 39,000 में आपको मिल जाएगा नेक्स्ट वाल है यह एरिंग है 2.08 ग्राम में इसका ग्रोस ग्राम में बना हुआ 2.04 ग्राम का इसमें गोल्ड यूच किया गया 0.160 सेंस का डामंड यूच किया गया यह अप्रोक्सिमेटली 38,000 में आपको मिल जाएगा नेक्स्ट वाल है यह आपको यल्लो ग्राम में मिल रहा है गोल्ड का प्यूटी 18 के रहेट है इसका वेट 4.9 ग्राम है 4.85 ग्राम का इसमें गोल्ड यूच किया गया 0.240 सेंस का डामंड है यह अप्रोक्सिमेटली 58,000 में आपको मिल जाएगा नेक्स्ट वाल है यह आपको रोस गोल्ड में मिल रहा है 1.89 ग्राम इसका ग्रोस वेट है 1.85 ग्राम का इसमें गोल्ड यूच किया गया 0.200 सेंस का डामंड यूच किया गया 26,500 के अप्रोक्सिमेटली यह आपको मिल जाएगा नेक्स्ट वाला 1.95 ग्राम में आपको मिल रहा है 1.86 ग्राम का गोल्ड यूच किया गा 0.49 जूरे सन्स का डामंड और 62,000 के अप्रोक्समेटल ये रिंग मिल जाएगा आपको नेक्स्ट वाला ये गलार लो स्टोन विद्ध डामंड यूच किया गा इसमे इसका ग्रॉस वेट है, 6.07 ग्राम का इसमें गोल्ड यूच किया गा, 0.190 सेंस का डियामड है, 75,000 के अप्रोक्समिटली ये रिंग आपको मिल जाएगा, नेक्स्ट वाल ये रिंग है, इसका विट 7.34 ग्राम है, 7.22 ग्राम का इसमें गोल्ड यूच किया गया, 11.570 सेंस का डियामड यूच किया गया, अप्रोक्समिटली वन लाग 7,000 में मिल जाएगा आपको, नेक्स्ट वाल है, ये थोड़ा हैबी में है, बोहत ही खुपसूरत है, पार्टी वेट का है ये, 21.02 ग्राम है, गोल्ड का प्रूटी 18 के रेट है, 19.53 ग्राम इसमें गोल्ड यूच किया गया, 4.13,000 के अप्रोक्समिटली मिल जाएगा, 2.980 सेंस का डियामड यूच किया गया, इसमें, वेर करने पिलू की स्टाइप में आ रहा, नेक्स्ट वाले ये रेंग, कलर स्टून के साथ आपको डियामड मिल रहा, इसका विलूप बहुत ही खुपसूरत आ रहा था, 13.63 ग्राम इसका ग्रास वेट है, 11.73 ग्राम का इसमें गोल्ड यूच किया गया, 2,55,000 में आपको मिल जाएगा, डामंड जो है 1.670 सेंज का डामंड है, वेर करने पिलू किस टाइप में आ रहा है इसका, नेक्स्ट वाले ये रेंग, 8.22 ग्राम में आपको मिल रहा, 7.79 ग्राम का इसमें गोल्ड यूच किया गया, 2,40,000 में मिल जाएगा आपको ये अप्रोक्स्मेटली, 2.140 सेंज का डामंड यूच किया गया, इसमें, नेक्स्ट वाले ये रेंग, ये आपको रुबी विथ डामंड मिल रहा, लुक इसका बहुत ही खुपसरत आ रहा था, 12.8 ग्राम है, ग्रॉस वेट, 11.61 ग्राम का इसमें गोल्ड यूच किया गया, वेर करने में बहुत ही प्यारा लुक आएगा इसका, 2.60 सेंज का डामंड यूच किया गया, ये अप्रोक्स्मेटली 3 लाख 90,000 मिल जाएगा आपको,